कवित कवि है भूषण। इनका जन्म 1613 ईस्वी में हुआ था और इनका निधन 1715 ईस्वी में हो गया था। इनका जन्म स्थान तिकवापुर, कानपुर, उत्तर प्रदेश है। इनके पिता रत्नाकर त्रिपाठी हैं। उपनाम कवि भूषण। त्रिकुट के सोलंकी राजा रुद्रशाह द्वारा इन्हें कवि भूषण की उपाधि प्राप्त हुई। आश्रयदाता छत्रपति शिवाजी, शिवाजी के पुत्र शाहजी और पन्ना के बुंदेला राजा छत्रसाल। विशेष रीतिकाल के प्रसिद्ध कवि चिंतामणि त्रिपाठी और मतिराम भूषण के भाई के भाई के रूप में जाने जाते हैं। कृतियाँ शिवराजभूषण, शिवावाणी, छत्रसाल दशक, भूषण हाजरा, भूषण उल्लास, दूषण उल्लास। ये रीतिकाल के प्रसिद्ध कवि हैं। इनकी हिंदी जनता में बहुत सम्मान है। यह एक वीर रस के कवि हैं। कवित्व एक। इंद्र जिमि जंभ पर बाड़वा ज्यो अम्भ भर, रावण संदर्भ पर रघुकुल राज। प्रस्तुत पंक्ति में कवि भूषण जी शिवाजी के सौंदर्य का बखान करते हुए कहते हैं कि शिवाजी का मलेच्छ पर उसी प्रकार राज है जिस प्रकार इंद्र का यम पर, समुद्र की अग्नि की पानी पर और राम का दंभ से भरे रावण पर। इस पंक्ति में भूषण ने शिवाजी की शौर्य की तुलना इंद्र, समुद्र, अग्नि और राम के साथ की गई है। पौ बाही पौ बारी वाह पर शंभु रतिनाह पर, जयो शस्त्रबाहु पर राम द्विज राज। प्रस्तुत पंक्ति में भूषण जी शिवाजी की सौंदर्य का बखान करते हुए कहते हैं कि शिवाजी मलेच्छ पर उसी प्रकार राज हैं जिस प्रकार हवा का बादल पर, भगवान शिव की रति के पति पर और परशुराम का शस्त्र बाहु पर है। इन पंक्ति में भूषण ने शिवाजी की सौंदर्य की तुलना हवाओं, शिव और परशुराम के साथ की है। दावा द्रुम दंड पर चिता मृग झुंड पर, भूषण वितुंड पर जैसे मृग राज है। प्रस्तुत पंक्ति में भूषण शिवाजी की सौंदर्य की बखान करते हुए कहते हैं कि जिस प्रकार जंगल की आग की वृक्ष को डाल पर, चीता का हिरण की झुंड पर और हाथी पर सिंह का राज है। इसी तरह जंगल की तुलना आग की चीता सिंह के साथ शिवाजी ने भूषण की तुलना की है। तेज तम अंश पर कान्ह जिमी कंस पर, यो मलेच्छ वंश पर शेर शिवराज है। प्रस्तुत पंक्ति में भूषण ने शिवाजी की शौर्य का बखान करते हुए कहते हैं कि शिवाजी का मलेच्छ उसी प्रकार राज है जिस प्रकार उजाले के अंधेरे पर कृष्ण का कंस पर राज है। इस पंक्ति के माध्यम से भूषण ने शिवाजी के शौर्य की तुलना उजाले और कृष्ण के साथ की है। कवित 2। निकसत मयान ते मयूखे प्रलय भानु कैसी, फारे तम तोम से गैंदन के जाल को। प्रस्तुत पंक्ति में भूषण द्वारा रचित बात कही गई है। भूषण जी कहते हैं कि छत्रसाल की वीरता और पौरुष की वर्णना करते हुए कवि कहते हैं कि छत्रसाल की तलवार म्यान से इस प्रकार निकलती है जैसे प्रलयकारी सूर्य से उसकी किरणें निकलती है, तथा वह गेंद अर्थात हाथियों के जालों को इस प्रकार तितर बितर कर देती है जैसे कि सूर्य की किरणें अंधकार को कर देती है। लागती लपकी कंठ बैरिन के नागिनी सी, रुद्रही रिझावे दय दय मुंड की माल को। प्रस्तुत पंक्ति में भूषण कहते हैं कि हे राजन, आपकी तलवार शत्रुओं के गर्दन से नागिन की तरह लिपट जाती है और रुद्र को प्रसन्न करने के लिए उन्हें मुंड यानी सिर को माला अर्पित कर रही है। लाल क्षितिपाल छत्रसाल महाबाह बलि, कहाँ लो बखाने करो तेरी करवाल को। प्रस्तुत पंक्ति में भूषण जी कहते हैं कि हे बलिष्ठ और विशाल भुजा वाले महाराज छत्रसाल, मैं आपकी तलवार का कहाँ तक बखान करूं। आपकी तलवार अत्यंत प्रलयकारी है जो शत्रुओं के समूह को नष्ट कर रही है। प्रतिभट अकट कीटले केते काटी काटी, कालिका सी कलकी कलेऊ देती काल को। प्रस्तुत पंक्ति में भूषण जी कहते हैं कि छत्रपार्श्व की वीरता, धीरता और पौरुष का वर्णन करते कहते हैं कि हे राजन, आपकी तलवार अत्यंत प्रलयकारी है जो शत्रुओं के दल का संहार करती है और ऐसा प्रतीत होता है जैसे काली को प्रसन्न करने के लिए प्रसाद देती हो।